नमस्ते मेरे दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं advantages and disadvantages of graphical user interface. अब 10 Advantages है और 5 Disadvantages है। सबसे पहले हम पहले एडवांटेज के ऊपर आएंगे जो है एक्शंस are reversible. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो भी मिस्टेक्स आप या you can say जो भी एक्शंस आप graphical user interface में करते हो वो सब एक्शंस reversible है, मतलब अंडू करके वापस आप पहले वाले स्टेज पे आ सकते हो। फॉर एग्जांपल, अगर सपोज आप वर्ड फाइल में कोई भी मिस्टेक कमिट करते हो तो आप अंडू करके वापस उसी स्टेज पे आ सकते हो जहां से आप वो मिस्टेक कमिट करने वाले थे। मतलब बेसिकली मिस्टेक करने से आप अपने आप को बचा सकते हो, या कोई भी एक्शन करने के बाद अगर वो एक्शन आपको गलत लगे तो उस एक्शन को वापस अंडू करके उस एक्शन को करने से अपने आप को बचा सकते हो। सेकंड एडवांटेज के ऊपर आते हैं हम लोग, graphical user interface is easy to learn. अब इसका मतलब क्या है? पुराने ज़माने के जो कंप्यूटर्स थे उसमें सारी की सारी चीज़ें चीज़ें एकदम टेक्सचुअल फॉर्मेट में होती थी और इसीलिए लोगों को वो कंप्यूटर ऑपरेट करना बहुत ही ज़्यादा बोरिंग लगता था, वो कंप्यूटर ऑपरेट करना लोगों को बहुत ज़्यादा मोनोटोनस लगता था। ओके, तो अभी graphical user interface में ये सारी चीज़ें, ये सारी टेक्सचुअल चीज़ें एक ग्राफिकल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दी गई, बहुत सारे इमेजेस डाल दिए गए, बहुत सारे आइकन्स डाल दिए गए, बहुत सारे एप्लीकेशंस डाल दिए गए और इसीलिए लोगों को ये सारी चीज़ें ऑपरेट करना लगता है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इसीलिए GUI is easy to learn, right. Third advantage के ऊपर हम जंप करते हैं। Third advantage is drag and drop feature. अब आपको तो पता ही है कि Drag and Drop क्या होता है। आप एक फाइल से दूसरे फाइल you can say Windows का जो होम पेज है वहां से आप किसी फाइल में चीजें Drag and Drop कर सकते हो या vice versa. Okay, I mean बस आपको एक चीज के ऊपर क्लिक करना है, उसको क्लिक करके ऐसे ऐसे करके ड्रैग करना है और उस फाइल पे ड्रॉप कर देने का है। मतलब माउस जिस जो भी बटन आपने क्लिक किया है वो छोड़ देने का है, राइट। I mean exam में ये सारा मत लिखना, बस drag and drop feature are available and इसको अगर आप थोड़ा एक्सपैंड करें कर सकते हो तो कर सकते हो, ठीक है। बट ये सारी चीज़ें मत लिखना, पकड़ के इधर से उधर खींचना ऑल that, ठीक है। अब फोर्थ पॉइंट के ऊपर जंप करते हैं हम लोग, इजी फॉर illiterate people. अगर सपोज आप कोई भी इलिटरेट इंसान या गरीब खेत के फार्मर्स को अगर लाके कुर्सी पे बैठा दो और उसके सामने graphical user interface या Windows रख दो तो वो बहुत ही जल्दी सीख जाएगा graphical user interface को। Graphical user interface को बनाने के पीछे का यही एम होता है कि कोई भी इंसान, बच्चा हो या बूढ़ा, लड़की हो या औरत, अगर आ, कोई छोटा भी लड़का हो तो वो जल्दी से जल्दी एक graphical user interface को समझ जाना चाहिए, ये उसके पीछे का एक एम होता है। ओके, अब फिफ्थ पॉइंट के ऊपर आते हैं हम लोग, Hotkeys usage. मतलब इसका मतलब क्या है कि अगर सपोज माउस से आपको बहुत ही ज़्यादा तकलीफें हो रही है, मतलब माउस से आपको बहुत ज़्यादा इधर से क्लिक करके उधर जाओ, उधर से क्लिक करके इधर जाओ, ऐसा कुछ हो रहा है, तो आप इस चीज़ से छुटकारा पा सकते हो। और इस चीज़ से आप कैसे छुटकारा पाओगे? हॉट कीज़ की मदद से। मतलब अगर सपोज माउस से आप इधर से उधर, उधर से इधर जा रहे हो, तो जो एंड गोल है, वो जो एंड गोल है उसका एक हॉट की होता है। मतलब अगर सपोज आपको आ, अगर सपोज आपको इंपोर्ट फाइल के ऊपर जाना हो तो इंपोर्ट फाइल जो होता है वो आप सिर्फ एक बटन दबा के भी उधर जा सकते हो। ओके, और उस और वो जो एक बटन होता है उसका नाम हॉट की होता है। जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल एफ बटन या कंट्रोल एस, कंट्रोल वी, ऐसा कुछ। सिक्स पॉइंट के ऊपर आते हैं हम लोग, नो टाइपिंग एरर्स। पुराने ज़माने के जो कंप्यूटर्स थे उसमें सब टेक्सचुअल फॉर्मेट में चीज़ें थी और इसीलिए लोगों के टाइपिंग एरर्स बहुत ही ज़्यादा होते थे। और इस ज़माने में टेक्सचुअल टाइपिंग बहुत ही ज़्यादा हो गया है कम, ना के बराबर हो गया है। और अगर लोगों को टाइपिंग ही ना करना पड़े तो एरर्स भी नहीं होंगे, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, यही होता है इधर। अब सेवन पॉइंट की तरफ हम आते हैं, can see final product before printing. अब इसका मतलब क्या है, कोई भी चीज़ प्रिंटिंग करने से पहले आप देख सकते हो कि इस चीज़ का फाइनल प्रोडक्ट कैसे होगा, ये चीज़ प्रिंट होने के बाद कैसे दिखेगी। बेसिकली आप ये देख सकते हो कि मैं क्या प्रिंट करने वाला हूँ, राइट। एट पॉइंट के ऊपर आते हैं हम लोग, Dynamic डेटा exchange feature. अब इसमें आप चीज़ें एक्सचेंज कर सकते हो, इंफॉर्मेशन आप शेयर कर सकते हो, राइट। आई मीन इसका एग्जांपल I don't think मुझे आपको देने की जरूरत है। मतलब बेसिकली इधर से उधर इंफॉर्मेशन को मूव करना, इधर से उधर इंफॉर्मेशन को शेयर करना, ये सारी चीज़ें हमारा Graphical User Interface अलाउ करता है। नाइन्थ पॉइंट के ऊपर हम आते हैं जो है रिप्लेस नेशनल लैंग्वेजेस। अब इसका मतलब क्या है, अगर सपोज मेरे पास पांच लोग हैं, एक है हिंदू, आई मीन एक है हिंदी, एक है मराठी, एक है जापानीज, एक है इंग्लिश और पांचवा है स्पेनिश। और अगर इन पांचों में से अगर सपोज एक को मैंने सामने बोला या किसी नए इंसान को मैंने सामने बुलाया और उसने बोला हैन स्पेनिश में, तो सामने वाला जो स्पेनिश वाला इंसान है वो तो समझ जाएगा कि वो हैन बोल रहा है, बट ये बाकी के चार लोग नहीं समझ पाएंगे कि वो हैन बोल रहा है क्योंकि वो स्पेनिश में बोल रहा है, ठीक है। तो बेसिकली लैंग्वेज एक बैरियर है। अब Graphical User Interface ने ये लैंग्वेज का जो बैरियर है वो हटा दिया गया है। कैसे? आई मीन हटा दिया है कैसे? एक आइकन को यूज करके। मतलब हैंड बोलने से अच्छा वो हैंड का पिक्चर ड्रॉ करते हैं, हैंड का आइकन ड्रॉ करते हैं, जिससे पांचों के पांचों को समझ जाता है कि वो हैंड है। सो यही मतलब होता है नाइन्थ एडवांटेज का। टेंथ एडवांटेज के ऊपर हम जंप करते हैं, symbols are recognised faster than text. इसका मतलब क्या है? ऑब्वियस इसका मतलब है टेक्स्ट से अच्छा सिंबल एक इंसान का दिमाग रिकॉग्नाइज कर पाता है और यही Graphical User Interface को इजी टू लर्न भी बनाता है और लोगों को बहुत ज़्यादा इंटरेक्टिव लगता है, लोगों को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। अब हम आ जाते हैं disadvantages of graphical user interface के ऊपर। पहला डिसएडवांटेज है difficult to develop and high cost. अगर सपोज आपको एक सुंदर सा graphical user interface develop करना है तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है एंड I mean वो बनाना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है एंड उसमें बहुत ज़्यादा पैसा भी इंक्लूडेड होता है, बहुत ज़्यादा रोकड़ा इंक्लूडेड होता है, ठीक है। तो इसीलिए difficult to develop and high cost, right. Second disadvantage के ऊपर जंप करते हैं, slower than command line tool. अब इसका मतलब क्या है, graphical user interface जो होता है वो कमांड लाइन या can say command prompt या जो भी टेक्सचुअल चीज़ें करते हो आप उससे स्लोअर होता है, वो चीज़ें ज़्यादा फास्ट होती है। एंड अभी third point is greater design complexity. अब इसका मतलब क्या है, पुराने ज़माने के जो कंप्यूटर्स थे उसमें बस टेक्सचुअल फॉर्म में चीज़ें करनी पड़ती थी, मतलब जो भी करना है आप टेक्सचुअल फॉर्म में करने, करना पड़ता था आपको, राइट। बट इस ज़माने में आपको graphical user interfaces design करने पड़ते हैं और graphical user interface जो होते हैं वो बहुत ही अलग-अलग प्रकार के होते हैं। और कोई भी graphical user interface design करना, you can say कोई भी ग्राफिकल यूज़र, अच्छा graphical user interface design करने में जाती है बहुत ज़्यादा मेहनत, वो होता है बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट, उसमें लगती है बहुत ज़्यादा कॉस्ट और उसमें आपका टाइम कंजम्पशन भी बहुत ज़्यादा होता है। और अगर सपोज एक डिज़ाइनर ने एक अच्छा सा graphical user interface develop कर लिया बट कस्टमर को वो पसंद नहीं आया, you can say customer को उसमें कोई खराबी लगी, तो उसके लग सकते हैं, I mean, I mean उसके प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ग्रेटर design complexity मतलब उसके दिमाग के ऊपर हमेशा एक टेंशन होता ही है कि सामने वाले को कैसे रहेगा, क्या ये अच्छा हो रहा है या नहीं, एंड ऑल that, ऐसा कुछ। तो अभी टाइम कंजम्पशन में भी आपको पता चल ही गया होगा कि मैंने इसमें इंक्लूड किया था कि टाइम कंजम्पशन क्या होता है। And the last one is graphical user interface consumes, you can say uses more RAM. Graphical user interface बहुत ज़्यादा रैम, रैम का इस्तेमाल करता है as compare to other stuff, you can say. बस इतना ही लिख सकते हो आप, ठीक है। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अब एग्जाम में अगर इसके ऊपर 10 मार्क का क्वेश्चन आता है तो आपको इसके 10 एडवांटेजेस और 10 Disadvantages लिखने पड़ेंगे। नोट्स में मैंने दोनों के दोनों के 10-10 एडवांटेजेस और Disadvantages इंक्लूड कर दिए हैं। एंड अगर ऐसा क्वेश्चन आता है 10 मार्क के लिए जिसमें कोई और एक क्वेश्चन है और उसके साथ ये क्वेश्चन है, तो इसके 5 एडवांटेजेस और इसके 5 Disadvantages आपको लिखने पड़ेंगे। एंड अगर सिर्फ एडवांटेजेस एंड Disadvantages के ऊपर 5 मार्क का क्वेश्चन आता है तो 5-5 एडवांटेजेस एंड Disadvantages आप लिख सकते हो। अब नोट्स में मैंने बाकी के ऐसे क्वेश्चंस और उनके आंसर्स भी इंक्लूड किए हैं जो यूनिवर्सिटी क्वेश्चन पेपर्स में बहुत बार आ चुके हैं एंड आगे आने वाले क्वेश्चन पेपर्स में भी बहुत ज़्यादा चांसेस है इन क्वेश्चंस के आने का। ओके, तो आप नोट्स रेफर कर सकते हो। नोट्स के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दी है, वहाँ से आप नोट्स खरीद सकते हो। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पे सारे के सारे वीडियोस मैंने इंक्लूड कर दिए हैं, मतलब बेसिकली पूरा का पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट कर दिया है वहाँ पे, वो आप फ्री में देख सकते हो। So thank you for watching this video and have a nice day. Bye bye.